Hi friends and welcome to CareerKul. This video इसको बनाने के पीछे हमारा ये पर्पस है कि कुछ स्टूडेंट्स हैं, जैसे अगर आप अपनी स्क्रीन पे अभी देख रहे हैं, ये क्या हम लोग बना रहे हैं, इसमें हम लोग बना रहे हैं कि ट्रिपल I T, triple I T इसमें बस ग्वालियर छोड़ दीजिए, इसमें ग्वालियर अभी हमने नहीं ऐड किया है, केवल ग्वालियर हटा के सारे ट्रिपल आई टीज का राउंड सेवन, जो ये राउंड सेवन होता है उसमें क्या क्लोजिंग रैंक्स थी, ये हम एक साथ एक, अ, एक्सेल में लिख दिया है इसको और, और लगा दिया है असेंडिंग ऑर्डर में। और ये जो एक्सेल है ये मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया, तो आप ये डाउनलोड भी कर सकते हैं। हम एक एक बार थोड़ा देख लेते हैं कहाँ कहाँ कैसा कट ऑफ रहा है, एंड फिर उसके बाद जो है we can look into the placements also. तो अभी ये केवल सी एस आई टी के लिए हमने बनाया है, this is for, this is for I T and C S. अगर आप लोग में से किसी कोई स्टूडेंट्स है जिनकी रैंक्स आई हैं ऐसी कि सी एस के बाद वो ई सी लेना चाहते हैं, ठीक है, तो this is basically for students, uh, maybe क्यों हम बना रहे हैं कि जिनकी 25 टू 45 आई है and they want to look into their options, so इसमें यहाँ ऑप्शंस दिख जाएँगे। फॉर एग्जाम्पल पहले हम ऐसे ही एक बार देख लेते हैं कि पहली जो है रैंक वो 5938 है ट्रिपल आई टी इलाहाबाद की, और लास्ट रैंक जो है वो भागलपुर की है 37,687, तो ये राउंड 7 है। फिर हम लोग स्पॉट में जाएँगे, फिर हम लोग स्पॉट का देखेंगे तो स्पॉट में कहाँ तक जाता है ये ऑलमोस्ट एक अंदाजा, तो ऑलमोस्ट मणिपुर 68,000 तक जा रहा है। एंड अगर आप कांची करनूल लेंगे तो 40,000, मतलब आपके पास चांसेस हैं। तो these are chances which you should not leave, क्योंकि ट्रिपल आई टी आज आपको लग रहा है कि ठीक है ट्रिपल आई टी अभी नए हैं, बट जब तक आप ग्रेजुएट करेंगे तब तक ये पुराने हो जाएँगे, ठीक है। इसमें एक ग्वालियर छोड़ दिया है हमने, बस ग्वालियर का जो कट ऑफ है, यहाँ पे मैं इलाहाबाद के बगल में लिख दे रहा हूँ ग्वालियर का कट ऑफ, तो ग्वालियर का जो कट ऑफ है that is at 10,780, ठीक है। ये स्पॉट राउंड में नहीं था, ये, अ, सेवेंथ राउंड में है, जो इस बार सिक्स्थ होगा। अब इनका प्लेसमेंट आप देख लीजिए, यहाँ तक ये तो सब बहुत अच्छे हैं, यहाँ तक कोई दिक्कत ही नहीं है, यहाँ तक लोग लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अ, इलाहाबाद बहुत अच्छा है, लखनऊ बहुत अच्छा है, कांचीपुरम जिनको साउथ नहीं जाना वो छोड़ देते हैं। इलाहाबाद का जो प्लेसमेंट है, अ, that is nearly 39 lakhs का हाईएस्ट प्लेसमेंट गया है, 39 लैक्स का। ये हम अभी, अ, थोड़ा सा डेटा पुराना हो सकता है बट इसी के आसपास जाता है, और एवरेज जो इनका जाता है that is 15.5 lakhs, ठीक है। फिर इलाहाबाद के बाद लखनऊ आते हैं। लखनऊ अभी तक इलाहाबाद में ही चल रहा था, so that's why it had it, it had a very good placement. It had 28 lakhs of highest placement and an average salary that they were getting there Was around 11.3, 11.3, okay. And then we come into Kanchipuram. Kanchipuram is the full government one and ये देखिए 15862 पे खत्म हो रहा है एंड 15862 पे ये खत्म हो रहा है कांचीपुरम। एंड इसका जो हाईएस्ट है that is 20 lakhs per annum, ठीक है। अ, फिर ट्रिपल आईटी लखनऊ का आईटी है जो 16,261 पे खत्म हो रहा है, तो स्टूडेंट्स ये ले सकते हैं। दीज आर समथिंग जिसमें इनमें यहाँ नहीं सोचना है, ठीक है। सोनीपत में इस बार थोड़ा सा एक्सपेंसिव है ये हल्का सा compare to, uh, other, other, uh, triple I Ts, it is a little bit of a little bit expensive. Sonipat का जो है, सोनीपत का, uh, हाईएस्ट है 40 लैक्स, 40 लैक्स का हाईएस्ट है एंड सो ये काफी अच्छा है। एंड उसके बाद एवरेज जो है 8 लैक्स का है, एवरेज जो है इनका 8 लैक्स पर एनम का है, ठीक है। फिर गुवाहाटी हो गया, गुवाहाटी लोग ले रहे हैं कई बार 21,000 में उनको अगर बीआईटी मिश्रा मिल रहा होता है तो फिर वो बीआईटी मिश्रा में कोई ले लेते हैं सीट, या फिर 21,000 में ट्रिपल ई ले लेते हैं एनआईटीज में, ये भी करते हैं। तो लेकिन अगर आपको सीएस लेना है तो ट्रिपल आईटी गुवाहाटी भी लिया जा सकता है। एंड ट्रिपल आईटी गुवाहाटी का जो प्लेसमेंट है that is an average of 12.5, ठीक है। तो ये भी अच्छा है, कोई बुरा नहीं है, ये भी 12.5 का लैक्स पर एनम का एवरेज है इनका, दिस इज गुड। सो ये जो इस रेंज में जिनकी आ रही है इनको सोचना है कि अगर मुझे सीएस लेना है या फिर मैं सीएस लूं, इनको सोचना है मैं सीएस लूं, ईसीई लूं, या फिर मैं क्या ट्रिपल ई, अ, ले लूं कहीं पे, या मैकेनिकल ले लूं या सिविल ले लूं, थोड़े अच्छे और रैंकिंग वाले कॉलेज में, ठीक है। अ, सूरत देखिए यहाँ पे काफी अच्छा है, सूरत भी 22,900 पे है एंड सूरत का भी प्लेसमेंट नहीं हुआ है। कोटा का 23,144 अगेन, बट इस रैंक पे काफी लोग फिर और भी काफी कुछ मिल रहा होता है उन्हें, तो फिर वो वहाँ पे भी देखते हैं। बट इसका जो मैक्सिमम था वो 27 लैक्स का था। ये जो, अ, एक्सेल है ये लगा हुआ है, ये एक्सेल वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, so if you want you can just take it and have a study of it and look what are the other options that you can get. तो Kota is 27 lakhs and the average is average salary at Kota is around 8 lakhs per annum, which is good enough. ये अच्छी सैलरी है एक। पुणे बहुत तेज ग्रो कर रहा है, Pune is something which is, uh, growing very fast and now also because it is in a IT city, तो आईटी सिटी में तो ये भी एक हेल्प हो जाती है। पुणे का इस बार प्लेसमेंट हुआ है, तो मैं इस बार का प्लेसमेंट उनका पुणे का बता रहा हूँ। तो हाईएस्ट जो गया है 22 लैक्स पर एनम गया है एंड एवरेज जो उनका गया है 7.7 के करीब एवरेज गया, which is good enough, which is not bad. Because CS में आप ये सोच के मत, अ, छोड़ दो इन सारों को कि देखो यार एवरेज बहुत कम है, केवल 22 लाख ही तो लग रहा है, कहीं 40 लगना चाहिए, ये सब नहीं सोचना है। एवरेज अगर सही है सेवन एट जा रहा है तो आप ले लो। अगर आप एवरेज अबव एवरेज स्टूडेंट होगे तो इतने का लग जाएगा अभी के डेट में, बाद में जाके दस का भी लगे लग सकता है, फिर वो आगे बढ़ता ही जाएगा, ठीक है। उसके बाद कांचीपुरम अच्छा है, लेकिन फिर से नॉर्थ के जो स्टूडेंट्स हैं या फिर जो मतलब वेस्ट के स्टूडेंट्स हैं in the sense Mumbai, Himachal, north east के जो हैं, वो लोग फिर सोचते हैं कि हम जाएं कि नहीं, बट कांचीपुरम काफी अच्छा है और इसका हाईएस्ट पैकेज जो है 20 लाख का है, वो मैंने ऊपर भी लिख दिया है। सोनीपत की हमने बात करी ली है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, अभी इनका वो हो गया है, वो बन गया है, क्या कहते हैं, they have a hostel now, okay. So Chittoor is good enough. Chittoor का देखिए कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे। अब यहाँ से जो है ना पच्चीस हजार से ये थोड़ा आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि अगर हम इसमें, इसमें ही यहाँ पे अगर हम कंपैरेटिव एनालिसिस करें कि भाई आपको ईसी या सीएस एनआईटीज में क्या मिल रहा होगा, तो ये अगर हम जाके देखते हैं इसमें तो सीएसआईटी मिलने का, ईसी मिलने का तो बहुत कम चांस है, आपको नॉर्थ ईस्ट वाले में ही मिल रहा होगा। Triple E, triple E again पच्चीस हजार पे आपको ऑलमोस्ट नॉर्थ ईस्ट में ही मिलेगा। मैकेनिकल जो है वो आपको फिर सिलचर में मिल सकता है, but this is the like the sweet spot की इसके बाद अगर मेरा पच्चीस हजार से ऊपर है और फिर भी मुझे ट्रिपल आईटी में सीएस मिल दे रहा है, then that is this is a good choice, फिर ये बहुत अच्छी चॉइस हो जाएगी। अ, तो चित्तूर का जो प्लेसमेंट है, चित्तूर का जो प्लेसमेंट है, that is where is Chittoor in my thing, and it is 21 lakhs, maximum is 21 lakhs. So you can look at here कि देखिए वेरिएशन तो है, ठीक है, बट इट्स ओके, चल रहा है, चलो 20 लाख के ऊपर तो है ही। वडोदरा बहुत तेज ग्रो कर रहा है, वडोदरा बहुत तेज ग्रो कर रहा है, and now this is at 28,000। ये जिनको मिल रहा है भाई छब्बीस हजार, पच्चीस हजार, ये ले ले फिर वो, ये इसमें फिर एनआईटीज नहीं मिलने, this is the best option जो आपको मिलेगा, डिपेंडिंग अगर आपको थापर बिट्स और वो सब बाकी के कॉलेजेस नहीं मिल रहे हैं तो। वडोदरा का जो है हाईएस्ट 15 लाख था हाईएस्ट, और वडोदरा का फिर जो ये है क्या कहते हैं मीडियन, मीडियन है 6 लैक्स है median, this is good. Median 6 lakh मतलब 50% बच्चों की जो सैलरी है वो 6 लैक्स के ऊपर है, लेकिन फिर 50% के नीचे भी है, लेकिन ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन आपको सीएस तो मिल गया, आईटी तो मिल गया, या फिर इस तरह से अच्छा कॉलेज तो मिल गया। और फिर एक बहुत लकी लोग हैं जिनका 30,000 के पास भी आ रहा है और उनको एक आईटी मिल रहा है, उन्हें ले लेना चाहिए, ठीक है। This is something which they can take. एक मिनट हम जरा सा इसको नीचे कर लें थोड़ा सा, and let us look now into These ones, this ones, these ones. And so now Bhopal, Bhopal is, uh, Bhopal is at what it is, uh, okay, they, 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 they are 2017 के हैं, तो they don't have the placements, but still I would say जिनका ये आ रहा है वो फिर या तो आईटी ले लें वडोदरा में या भोपाल में सीएस ले लें। ऊना का जो प्लेसमेंट है, ऊना का जो प्लेसमेंट है दैट इज, uh, ऊना का this is the highest is 15 lakhs का गया है, 15 लैक्स का हाईएस्ट गया है, एंड 15 लैक्स पर एनम, थोड़ा थिकनेस ज्यादा है इसकी, okay so this is 15 lakhs per annum. And Una में कितने परसेंट प्लेसमेंट हुआ है, एवरेज कितना है, एवरेज 8 लैक्स है, चलेगा, इट इज गुड इनफ, आपको ले लेना चाहिए अगर आपकी ये, ये वाली, अ, लेवल पे आ रहा है रैंक्स। तो आप ये लगातार देख ही रहे हैं। तो नागपुर आ गया, Nagpur also is growing, tier 2 city है लखनऊ जैसा, तो it is good enough, but इनका इस बार प्लेसमेंट अच्छा गया है, आई थिंक सो पहला ही प्लेसमेंट गया है, 2016 में बना है तो पहला प्लेसमेंट गया है। एंड बट दे हैड लाइक, ठीक है 15 लाख में यहाँ दो ही जगह तो कमाया है, बट मैं फिर भी कहूँगा आप ये 15 लाख वाला भी ले सकते हैं, बाकी जगह ठीक है, इट इज नॉट बैड। आप एनआईटी के सीएस से कंपेयर करेंगे तो कम सैलरीज लगेंगी, बट बाकी जगहों से ठीक है, it is good enough. And फिर उसके बाद ये आपको सब मिल ही रहे हैं लाइन से, ये सारे जितने हैं, ये सारे जितने हैं इनमें प्लेसमेंट ऑलमोस्ट किसका हुआ है, बस कोटायम का हुआ है। कोटायम कहाँ है, ये वाला कोटायम का प्लेसमेंट हुआ है। करनूल का प्लेसमेंट हुआ है, करनूल ऑलरेडी ऊपर हो चुका है। कल्याणी का प्लेसमेंट हुआ है, तो कल्याणी में जो है हाईएस्ट 10 लैक्स है। अब ये थोड़ा सा कम हुआ, बट मैं फिर भी आपके यही बोलूंगा कि अगर आपकी ये रैंक आई है और ये मिल रहा है आप ले लो, आपको आईटी मिल गया, ट्रिपल आईटी का नाम मिल गया, बस काफी है, आप फिर मेहनत करिए। ऊना मिल रहा है यहाँ पे 32,900 पे ले लीजिए। तो एक नजर हम लोग डाल लेते हैं। अच्छा, कोटायम का सैलरी बस लिख दूं इसमें, एंड कोटायम की सैलरी जो है दैट इज हाईएस्ट इज 11 लैक्स। ये चेक कर लीजिएगा, ये पुराना डेटा है, ये 2019 में जो प्लेसमेंट्स हुए हैं वो उसका डेटा है। ये मैंने डेटा कलेक्ट किया है अप्रैल, अप्रैल नहीं, अप्रैल नहीं, फेब, फेब नहीं, लॉकडाउन में कब शुरू हुआ था, मार्च, हाँ तो मार्च, मार्च 2020 में, अ, 2020 में मैंने शुरू किया है ये कलेक्शन, उनकी साइट से एंड अलग-अलग जगहों से लेके यहाँ पे रखा है। तो ठीक है, ये हो गया, यहाँ पे आप ले लीजिएगा डिस्क्रिप्शन से and look into the, uh, cutoffs. यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। So this is the spot round, this is the spot round. तो आप देख रहे हो कि भाई इलाहाबाद जो है 6000 पे है, फिर शिवपुर जो आ रहा है, शिवपुर अच्छा इसमें शिवपुर भी ऐड हो गया है गलती से, तो ये फिफ्टीन थाउजेंड पे, बट ये आपको सी एस लगातार मिल रहे हैं। देखिए यहाँ तक सी एस मिल रहे हैं, यहाँ तक एटलीस्ट यहाँ तक तो कोई भी किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। इसमें शिवपुर भी ऐड हो गया है दो, यहाँ तक तो किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। फिर यहाँ पे कुछ अच्छे हैं, यहाँ तक अगर आप ले रहे हो दैट मीन्स पुणे तक, दैट मीन्स टिल ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, ये भी आप एक कर सकते हो। इसमें पुणे मिल जाए अच्छा है, सोनीपत मिल जाए अच्छा है, एंड देन सोनीपत आपको फिर ट्वेंटी नाइन थाउजेंड भी मिल रहा है। भोपाल अगर आपको मिल जाए twenty nine thousand, these are good enough. इनमें और कौन से अच्छे हैं, इनमें अच्छा कौन सा है, एक ये वडोदरा भी अच्छा, अच्छा माना जाएगा, ये जो है आ, इसको येलो कर देते हैं, तो ये वडोदरा जो है थर्टी फाइव थाउजेंड, ये भी अच्छा माना जाएगा। इसके बाद नीचे अगर हम देखते हैं तो Vadodara again, this is at for the IT, for IT ये भी लिया जा सकता है, बिल्कुल लिया जा सकता है। एंड देन इसके बाद ये सब लिए जा सकते हैं, नो प्रॉब्लम, बट एक रिकमेंडेशन ये है कि ये दोनों तो बिल्कुल लेने ही चाहिए। तो ये डिस्क्रिप्शन में है, आपको किसी और ब्रांच का चाहिए हो, आपको एन आई टीज़ में किसी ब्रांच का चाहिए हो, आप हमको बता दीजिए, हम जल्दी से बना देंगे, बिकॉज फिफ्टीन से पहले चॉइसेस भरनी है, you have five days. सो ये करके and you can then talk to us if you want. Thank you very much, thanks a lot, and do like our video and also subscribe to our channel. Thank you.